Dear Students, आप सभीका बहुत-बहुत स्वागत है बच्चों ये Class 6 का SST book है और ये Civics है Chapter 2 तो इस Chapter का मैं सारा question solve कर चुका हूँ सभीका solution दे चुका हूँ लेकिन इसमें long question जो है उसका बाकी था तो आएए आज हम लोग इसका long question जो है उसको solve कर लेते हैं तो यहाँ पे है इसका long question answer the following questions तो यहाँ पे five questions है तो इसको मैं अप लोग को इसका answer हिंदी और इंग्लिस दोनों बरसन में दे देता हूँ ये है question number one का answer mention how the constitution of India prohibits discrimination तो यहाँ पे इसका answer दिया हूआ है और हिंदी अंसर यहाँ पे इस तरह से दिया हूआ है समविधान द्वारा कानून की दृष्टी से सबके लिए समानता सुनिश्चित की गई है समविधान सभी लोगों की धार्मिक सोतनतरता की रच्छा करता है च्छा चुत का पुर्ण रूप से उन्मूलन कर दिया गया है और किसी भी रूप में इसका उपयोग नहीं किया जा सकता question number two what are the ill effects of prejudious and stereotyped thinking prejudious and stereotyped thinking lead to hatred, bitterness and any enmity amongst the people societies where such opinions prevail cannot develop and prosper पुर्वागरह और रूडिवादी विचारों से लोगों में घिरना कटूता और सतूरता उत्पन होती है जिन समाजों में इस परकार के विचार हावी रहते हैं वह कभी परगती नहीं कर सकते question number three में what problems do Indian women generally face in our society women are treated as unequal in many areas such as education, healthcare, their basic needs and economic rights अनेक छेत्रों जैसे सिक्षा, स्वास्त, बुन्यादी जरुरतों और आर्थिक अधिकारों के मामले में महिलाओं को हमारे समाज में बराबरी का दर्जा हासिल नहीं है question number four list various discriminatory practices in the Indian society तो यहां कई तरह के discrimination दिखाया गया है racial discrimination, religious discrimination, economic discrimination, caste discrimination, gender discrimination तो यहां पे इसका हिंदी में दिया गया है नसलिय भेद्भाव, धार्मिक भेद्भाव, आर्तिक भेद्भाव, जातिगत भेद्भाव और अंतमे लिंग भेद्भाव इस तरह से कई तरह का discrimination यहां पे है और question number five नेमेनी two political leaders who fought against untouchability मातमा गांधी एंड डाक्टर भीमरा अंबेटकर यह दोनों untouchability छुवा छूत को लेकर fight किये थे और इन्होंने हमेशा बतला है कि छुवा छूत समाज में ना रहे किसी भी तरह से इसको मानना नहीं है लेकिन आज भी समाज में ब्याप्त है छुवा छूत तो यहाँ पर यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गिया है और इसे तरह का और वीडियो पाने के लिए हमरे चैनल को सब्सक्राइब करके और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को share कीजिए ताकि उन लोगों तक पहुंच सके जो इसको ढूंड रहे हैं या जिनको जोरत है तो इसके नेक्स चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स वीडियो में चलेंगे